तो टाइप लिख देती हैं दिफ्रेंट इपर लिख देती हूं फिर मैं आपको वन बाए वन हर एक के बारे में क्वेर करूंदी तो टाइप ओप प्लान में आपके ओप्जेक्टिव आ जाएगा तो टाइप आपकी आजएगी ठीक है, टाइप उफ प्लान में आपकी पोलसी आएगी, आपके प्रोसीजर आएगे, ठीक है, टाइप उफ प्लान में आपके रूल्स आएगे, ठीक है, टाइप उफ प्लान में आपका आपके प्रोग्राम्स आएगे, टाइप उफ प्लान में आपका बजेट आएगा, ठी स्टेटिव स्टेटेजी पॉलसी प्रोंड लिए बसेली हमरे का है टाहभ О्प्लाच कहतेख करते हैं। बडेट लिए। ऑब्जेक्टिव एट॥ी Sureland आचेख क्रतिए। बसेलिव सब्सक्राइब औहछ Ε AC project जितनी भी planning activity होगी, वो objective को नजर में, mind में रखते हुए ही होगी, जो भी आप plan करोगे, आपके mind में क्या चलता रहेगा, आपको objective, objective कि आखिर आपको चाहिए क्या, आखिर आपको achieve क्या करना है, आप इतनी मेहनत क्यों गर रहे हो, ठीक है, जैसे मालो आप कही भी admission लेते हो, तो आप किसी भी course में कर admission ले रहे हो, तो उसके लिए पीछे आपको objective तो होगा, कोई goal तो होगा, similar यहां management की बात करें, यहां business की बात करें, कोई भी business organization, अगर organization को run कर रहा है, तो उसका कोई goal तो होगा, भही, कोई objective तो होगा, तो basically क्या होता है, कि end result हमें last में चाहिए क्य जैसे मैं आपको example देखें, objective क्या हो सकता है, किसी organization का, increase 5% quality of product, or reduce 2% defects, जैसे यहां, इस year का, जो organization का objective हो क्या है, अपने productive quality को 5% बढ़ाना, या फिर अपने जो product के defect, जो आ रहे हैं, को 2% तक कम कर देना, यह organization का objective है, अब organization जो भी plan करेगा, वो इस objective को mind में रखते हुए करेगा, okay, I think आपको समझ में आए, वो objective क्या है, हमें last में चाहिए क्या, जो हम इतना कुछ कर रहे हैं, जैसे organization का objective क क्या है, कि मुझे अब क्या करना है, planning करनी है, इस बारे में किस बारे में plan करनी है, कि मुझे 5% परणोड़ाना, या फिर 2% product 发 피क को कम करना, तो यह तो होगा हमारा objective, अब हम बात करते हैं, strategy, strategy क्या हो सकती है, आपके objective में, अब strategy क्या हो सकती है उस जो आपने objective रखा है ना कि 5% quality को बढ़ा रहा है इस objective को achieve करने के लिए जो आप planning बनाते हो okay simple क्या complete plan comprehensive complete plan to achieve objective अपने objective को achieve करने के लिए जो आप complete plan बनाते हैं और मेरे objective क्या है कि मुझे product की quality को 5% तक बढ़ान तो इसके लिए मुझे क्या चाहिए अपने resources को मैं कैसे लगाँ अपने resources को कैसे allocate करूं how should I allocate my resources मेरे physical resources मेरे human resources उनको मैं कैसे allocate करूं या फिर जो choice of raw material मैं अपना raw material कहां से खरीट हूँ कौन से supplier से अपना raw material खरीट हूँ ताकि मेरे product की quality बढ़ा जाए मेरे इस objective को achieve करने के लिए जो भी plan बढ़ा हूँ जैसे choice of raw material हो गया हूँ ठीक है तो इस तरह के और decision लेना अपने human resources को कैसे train करूं ताक कि product की quality को बढ़ा सके अपने physical resources को कैसे लगा हूँ raw material कहां से खरीट हूँ यह सारे objective जो यह सारे plan जो मैं बना रही हूँ अपने objective को achieve करने के लिए वो क्या होगी strategy okay I think आपको समझ में आया लगा मेरे objective को achieve करने के लिए जो भी plan में बना रही हूँ मेरी strategy for example मैं एक example लिए for example choice of raw material choice of raw material अगर मुझे मेरे product की quality बढ़ा नहीं है तो मेरे raw material तो अच्छा होना चाहिए अब उसके बाद हम बात करते है policy की policy के general statement for guidance of employers को guide करने के लिए means policy जैसे मालो कुछ तरह की statement होती है जो हम notice word पर लगा सकते लगा देते हैं या और अपने employees को convey कर देते हैं कि इन्हें आपको मानना है ठीक है इसी इनी इनी policies पर आपको चलना है जैसे for example मैं बात कर रही हूँ return policy की जैसे किसी जैसे मालो एमेजन की return policy है कि आपको 30 days के अंदर अपना जो परड़क्ट क्या रिटान करना पड़ेगा इस तरह different different policy होती है कई कि price policy होती है कई क्या करते है fix price policy को adopt करते हैं वह tag लगा कर देते हैं कि no change in price या fix price ताकि कोई बंदा negotiate ना करें कम कर लो थोड़े और कम कर ना करें ठीक है बहुत लोगों की policy होती है कि वहां कि हम बात करते हैं कोई भी ऐसा मालो कोई भी ऐसी शोप है जाबे मैं से बोलते है वहां तो fix price है बच्चा भी चला जाएगा नो उसको उनकी प्राइजिंग पोलिसी क्या fix price इस तरह डिफ्रेंट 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 पॉलसे थे वह इस तरह की पॉलजी की बनाता है अपने employees को गाइड करने के लिए, guide means उनके employees उनी policy के coding वर्ट करें, जैसे return policy है, आप 30 days के अंदर अपना जो product हो आपछकर सकते हो, उनके employees को इस policy के बारे में पता है, वो उनके according की work करेंगे, जैसे fixed price, यह मेरे organization की policy है, तो मेरे organization के employees उसी policy पर work करेंगे means policy क्या होती है आपके employees को काम के लिए guide करने के लिए discipline policy होगी ठीक है I think आपको समझ में अगर different different policy एक organization create करता है for guidance of their employees ताकि उनके employees उसके according work करें okay I think आपको policy समझ में आया होगा तरी simple उसके बाद हम बात करते हैं एक इसमें प्रोसीजर की प्रोसीजर क्या होता है required step एक step different work करने के लिए different step follow करने पड़ते हैं जैसे एक organization जैसे आपको किसी college में apply करना है तो उसका प्रोसीजर होगा एक step होंगे जो आपको follow करने पड़ेंगे इसी तरह आपको एक organization में apply करना है जैसे recruitment के लिए तो उसके different process होगे जैसे organization में selection और recruitment के different process होगे सब selection process की बार करते हैं पहले उसमें क्या होता है screening होती है फिर selection example selection interview होगा selection interview फिर उसके बाद reference check फिर आपकी hiring इस तरह स्टेप होते हैं कोई क्रेबी work करने के लिए different time step होते है जैसी का मीइत सब्सक्राप करने को जो रिक्वायड स्टेप उसे क्या बोलते हैं इसे बोलते हैं उसके बाद हम बात करते हैं रूस की रूस क्या रखते हैं तो आपको पुनिश्मेंट मिली आपको फाइन देना पड़ेगा ओके रूस में ऐसा नहीं चलेगा है किया है हमें क्या करते हैं और वह सुआ करूंगे रूस हो सकते हैं तो कि हमें दिद आफ़ हैं तरह के स्काशन है थानगी चाहिता हैं आप पकड़े गए तो आपको पुनिश्मेंट मिलेगी आपको फाइन देना पड़ेगा या कुछ अदर पुनिश्मेंट जो नोने कन्वे की हुई है तो रूस को ब्रेंग नहीं कर सकते हैं उन्हें आपको स्टिकली फोलो करना पड़ता है हमें क्या करना है हमें क्या नहीं करना है जैसे मैंने आपको एक्जामपल दिया किसे यह रूल है कि वहां पर स्मोकिंग नहीं कर सकते हैं यह रूस हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है उसके बाद हम बात करते हैं प्रोग्राम की प्रोग्राम क्या है प्रोग्राम से पहले systematical way requires to perform routine task तरीका रूटीन जो काम करने का तरीका रूटीन जो रूटीन देर टूदेर लाइफ में हम अपनी जो टास्क परफोर्म करते हैं उसको करने का तरीक ठीक है हर एक काम करने का तरीका डिफरेंट डिफरेंट होता है जैसे तरीनिक के बहुत सारे करने के लिए वह रोल प्लेइंग को डॉप्ट करने के लिए वह रोल प्लेइंग को डॉप्ट करता है करने का तरीका है जैसे में आपको ग्रांपल दिया कि एक मैंजर रहा उसका रूटीन वर्क्या है तो ट्रेनिक देने के लिए को सा मेंथ्ट करता है रोल प्लेइंग को डॉप्ट करना इसके बाद हम बात करते हैं बजट की बजट बिल्कुल सिंपल इस टेटमेंट ओप एक्सपेक्टिड कोस्ट मैंजर हूं को आप मैंडप के बाता है वो अवर्ड बजट मिलाता हैं i.t वाला अपना लग से बजट बन आएगा, i.t वाला अपना लग से बिनाएगा अचर वाल अपने बज़ लग से बज़ू गुटिंग आउगा सब्सक्राइगा न 저희 हमरा को पूस्के हाई ऑपना बज़ड ng Technically कर सके किसे कि मप इसे कितने फंड तो थोड़ जाता है आई टी वाला अलग बनाएगा अचर वाला अलग बनाएगा तो पाला ओर विजट बनाता है इस प्लैन पर कितना खर्चा आ सकते हैं इसे अपने बाद मेजर करते हो उसके बाद प्रोग्राम यह बहुत इंपोर्टन था प्रोग्राम बेस्ते के लिए क्या है, कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन ओफ गोल्स, पोलसी, प्रोसीजर, रूल्स, सेक्टर, यह सबका कॉम्बिनेशन है, मैं पो एप इस एजामपल के शुरू बताती हूँ, यह जैसे, डेवलक्मेंट ओफ, यह आपका प्रोग्राम है, आप नए प्रड़क को डेवलप करने जा रहे हो, तो इसमें आपका अप्जेक्टिव याजेगा, इसमें आपकी पोलसी याजेगी, इसमें आपको प्रोसीजर भी आएगा, सबकी डिटेल आउटलाइन है, अब आपका उब जेक्टिव क्या था क् manifest करना किसान और प्रीविश की अप करें तो इसके लिए आपको ऑज्चेक्टिव भी लिखोगे आप ने पड़ंग करें इसमें आपकी प्लिशी नये प्ड़क को जीब करने के लिए आप कुछ इंपलोई के लिए पॉलिसी तो सेट करोंगे ना रिटर्न पॉलिसी यह होगी इसकी सेर्स पॉलिसी यह होगी इसके प्रोग्राम में सबका कॉंबिनेशन है ठीक है जैसे मैंने आपको इहां पर एक्जामपल दिया वेरी सिंपल इसमें सब सबकी डिटेल आउटलाइन सबके बारे में इसमें आजाएगा प्रोग्राम में सबके बारे में ओके जैसे मैंने भी आपको बताया कि आपको समझ में आया होगा बहुत सिंपल है कि अब आप